Hello everyone, या sorting algorithms की सीरीज़ में हम तीन algorithms देख चुके हैं, selection sort, bubble sort and insertion sort. आज के लेक्चर में अगली algorithm मर्ज sort को पढ़ने से पहले हम दो क्वेश्चन सॉल्व करने वाले हैं। अगर आपने अभी तक बबल sort और सिलेक्शन sort की वीडियो नहीं देखी है तो I will recommend कि आप वो वीडियो देख लो पहले जाके, क्योंकि आज उन्हीं का लॉजिक हम क्वेश्चंस में यूज़ करने वाले हैं। लास्ट लेक्चर में हमने insertion sort पढ़ा था। इनफैक्ट हम सारे ही sorting algorithms का complete analysis along with their time and space complexity, their stability property, ये सारी चीज़ें हम देख चुके हैं। आज के क्वेश्चन में हम दो क्वेश्चंस कर रहे हैं as I told you, and let's get started with the questions without further ado. So in the first question we are given an integer array, basically zero, negative numbers, positive numbers, सारे इंटीजर्स प्रेजेंट हो सकते हैं इस गिवन एरे के अंदर। और हमें करना क्या है, हमें सारे जीरोस को एंड में मूव करना है, but provided the relative order of the non-zero elements should not change. ठीक है, मतलब ये है क्वेश्चन का कि यार आपको जो ये एरे दिया हुआ है इसके अंदर जितने भी जीरोस हैं इन सबको एंड में मूव करना है। ठीक है, दो जीरोस थे, दोनों जीरोस एंड में मूव हो गए, बट प्रोवाइडेड कि जो रिलेटिव ऑर्डर है नॉन जीरो एलिमेंट्स का वो चेंज नहीं होना चाहिए। तो नॉन जीरो एलिमेंट्स का ऑर्डर इस एग्जाम्पल में फाइव थ्री फोर्टी टू था, फाइव थ्री फोर्टी टू इस ऑर्डर में आ रहे थे ना, तो जो आउटपुट है उसके अंदर भी फाइव थ्री फोर्टी टू इसी सीक्वेंस में होने चाहिए। ठीक है, आपको sort नहीं करना, ऐसा नहीं है कि forty two five three zero zero answer ले आओ, क्योंकि जीरोस तो सारे एंड में अभी भी आ गए ना, अगर आप इसको डिक्रीजिंग ऑर्डर में sort कर दो तो। पर डिक्रीजिंग ऑर्डर में sort नहीं करना है, जो बाकी एलिमेंट्स हैं उनका ऑर्डर वही रहना चाहिए जो कि क्वेश्चन में गिवन है। ठीक है, अब यार ज़रा सोचो ऐसी कौन सी algorithm आपने पढ़ी है, selection sort, bubble sort, insertion sort, इन तीनों में से कौन सी वो algorithm थी जिसके थ्रू हम कुछ एलिमेंट्स को लास्ट में ले जाते थे। मैं ज़्यादा हिंट्स नहीं दूंगी यहाँ पर, ठीक है, चलो थोड़ा सा हिंट देते हैं कि स्वैप्स करके कौन सी algorithm में एक पर्टिकुलर एलिमेंट को लास्ट में ले जाया जाता था, क्योंकि उसी टेक्निक को हम यूज़ करके ज़ीरोज़ को शायद एंड में ले जा पाएंगे, ऐसा कुछ intuition बनेगा, है ना। तो यार अगर आपने सही गेस किया है तो आपका आंसर होना चाहिए बबल sort, क्योंकि बबल sort में देखो हम क्या करते थे, ये बबल sort का एग्जाम्पल है, हम एडजेसेंट एलिमेंट्स को कंपेयर करते थे और अगर हमें नॉन डिज़ायरेबल ऑर्डर दिखता था, नॉन डिज़ायरेबल ऑर्डर मतलब अगर हमें इंक्रीजिंग ऑर्डर में sort करना है और अगर आपको डिक्रीजिंग दिख जाए नंबर्स जैसे सेवन और सिक्स, ये ऑर्डर नॉन डिज़ायरेबल था क्योंकि हम इंक्रीजिंग ऑर्डर में sort करना चाह रहे हैं, तो हम यहाँ पे स्वैप कर देते थे। And we would continue comparing the adjacent elements and we would swap if we find any non-desirable order of elements. ठीक है, जैसे हमें सेवन और फाइव में भी नॉन डिज़ायरेबल ऑर्डर दिखा तो हमने फिर से स्वैप कर दिया और सेवन को यहाँ लिख दिया और फाइव को यहाँ लिख दिया, राइट, स्वैप करके। तो ऐसा करके आप देख रहे थे कि एक आइट्रेशन के अंदर एक एलिमेंट सही जगह पर पहुंच जा रहा था, एंड में पहुंच जा रहा था, और वो सही जगह कौन सी थी? काइंड ऑफ एंड, ठीक है। जैसे फर्स्ट आइट्रेशन में बिल्कुल एंड पे, सेकेंड आइट्रेशन में सेकेंड लास्ट पोजीशन पे पहुंच रहे थे, क्योंकि एंड वाली पोजीशन पे सही एलिमेंट ऑलरेडी आ चुका था, ठीक है। तो यार इस क्वेश्चन के अंदर भी हमें सिमिलर चीज़ करनी है, बस इस बार हमें कंपैरिजन्स नहीं करने। ये वाला जो हमने code देखो आप, ये जो कंपैरिजन किया था ये नॉन डिज़ायरेबल ऑर्डर था। इस बार नॉन डिज़ायरेबल ऑर्डर क्या है? अगर हमें मान लो कहीं पे जेथ पोजीशन पे ज़ीरो दिख जाए, ठीक है, जेथ पे आपको ज़ीरो दिख गया, लेट्स से जे ज़ीरो है और इस पे आपको ज़ीरो दिख गया, और उसके बाद आपको नॉन ज़ीरो दिख जाए, तो वो नॉन डिज़ायरेबल हुआ ना, क्योंकि ज़ीरो नॉन ज़ीरो एलिमेंट से पहले नहीं आ सकता, क्योंकि क्वेश्चन में कहा है कि ज़ीरोज़ तो एंड में ही जाएंगे। तो अगर कहीं पे नॉन ज़ीरो एलिमेंट है तो उसके पीछे ज़ीरो नहीं हो सकता, और इन अदर वर्ड्स अगर कहीं ज़ीरो है तो उसके बाद नॉन ज़ीरो एलिमेंट नहीं आ सकता। ज़ीरो के बाद सिर्फ ज़ीरो आ सकता है, या फिर ज़ीरो के बाद एरे ख़त्म हो सकता है, पर ज़ीरो के बाद नॉन ज़ीरो एलिमेंट नहीं आ सकता, ठीक है। तो नॉन डिज़ायरेबल कंडीशन हमारी क्या है इस केस में, कि अगर हमें ए ऑफ जे पे ज़ीरो दिख जाए और A of J plus one पे हमें नॉन ज़ीरो एलिमेंट दिख जाए, तो हमें इन दोनों चीज़ों को स्वैप कर देना चाहिए। ऐसा करने से हम ज़ीरो को, अगर हम सारे स्वैप्स करते जाएं एंड तक, हम ज़ीरो को एंड में पहुंचा देंगे। डिपेंड, वैसे एंड का मतलब हुआ कि आप कौन सी आइट्रेशन हो उसके अकॉर्डिंग एंड पे, है ना। एक एग्जांपल से समझते हैं इस चीज़ को। देखो हमारे पास इनिशियली एरे है zero five zero three forty two, ठीक है। हम फर्स्ट आइट्रेशन में हैं अभी, आई इक्वल टू ज़ीरो पे। आप इन दोनों को कंपेयर करोगे, जे इक्वल टू ज़ीरो है और जे प्लस वन ऑब्वियसली वन होगा, तो ज़ीरो एथ इंडेक्स और फर्स्ट इंडेक्स पे वैल्यूज़ कंपेयर हो रही हैं। कंपेयर होने का क्या मतलब है? कंपेयर होने का यहाँ पर मतलब ये है कि हम ये देख रहे हैं कि ए ऑफ जे पे ज़ीरो है और A of J plus one पे नॉन ज़ीरो है, ठीक है। हम ये कंडीशन ढूंढ रहे हैं। अगर हमें कहीं पे भी ये कंडीशन मिल जाती है तो हम कहते हैं कि यार नहीं, ये तो गलत हो रहा है, इस चीज़ को सही करना चाहिए और इनको स्वैप कर देना चाहिए। तो यार ज़ीरो और फाइव को हम स्वैप कर देंगे, यहाँ फाइव आ जाएगा, यहाँ ज़ीरो आ जाएगा, यहाँ फाइव आ गया, यहाँ ज़ीरो आ गया, ठीक है। जे की वैल्यू यहाँ थी, अब जे की वैल्यू को मूव करके चेंज कर सकते हैं, जे को यहाँ ले आएंगे। जे और जे प्लस वन को फिर से कंपेयर करेंगे, जे पे तो ज़ीरो है लेकिन जे प्लस वन पे नॉन ज़ीरो नहीं है, जे प्लस वन पे भी ज़ीरो ही है। तो हम इन दोनों को स्वैप करें या ना करें कोई फ़र्क नहीं पड़ता। आप स्वैप कर दोगे तो भी ज़ीरो ज़ीरो ही रहेगा, स्वैप नहीं करोगे तो भी ज़ीरो ज़ीरो ही रहेगा, ठीक है। तो हम स्वैप नहीं करते क्योंकि हम कंडीशन ही ऐसी रख रहे हैं, ए ऑफ जे पे ज़ीरो दिखना चाहिए, जे प्लस वन पे नॉन ज़ीरो दिखना चाहिए, तभी हम स्वैप करते हैं, ठीक है। तो हम जे को आगे बढ़ा देंगे, जे अब यहाँ आ जाएगा।
जे और जे प्लस वन को कंपेयर करेंगे, यहाँ हमें फिर से गड़बड़ दिख गई, नॉन डिजायरेबल ऑर्डर दिख गया यहाँ पे, क्योंकि ए ऑफ जे पे ज़ीरो है और ए ऑफ जे प्लस वन पर थ्री है, नॉन ज़ीरो है। So this is a place where we want to swap, we do not like this order, this should not be here. ठीक है, ज़ीरो के बाद नॉन ज़ीरो नहीं हो सकता, नॉन ज़ीरो के बाद ही सारे ज़ीरोज़ आएंगे। ठीक है, तो हम इनको स्वैप करके यहाँ थ्री लिख देंगे, यहाँ ज़ीरो लिख देंगे। ठीक है, और जे की वैल्यू को भी यहाँ ले आएंगे। अगेन जे और जे प्लस वन देखेंगे, जे और जे प्लस वन पे क्या है, जे पे ज़ीरो है और जे प्लस वन पे नॉन ज़ीरो है। अगेन नॉन डिजायरेबल ऑर्डर, यहाँ फोर्टी टू कर दिया, यहाँ ज़ीरो कर दिया। अब देखो एंड ऑफ आइट्रेशन पे आप क्या देखते हो कि आपका जो ज़ीरो है, एक ज़ीरो आपका एंड में आ गया है, five zero three forty two zero, ये दिख रहा है हमें एंड में, इस आइट्रेशन के एंड में एक ज़ीरो हमें एंड में आता हुआ दिख रहा है, तो एक ज़ीरो एंड में बबल आउट हो चुका है। अब अगर चीज़ें वैसे ही चलें जैसे बबल sort में चलती थी, तो अगली आइट्रेशन में दूसरा ज़ीरो भी एंड में चला जाएगा। देखते हैं, अभी हमारे पास एरे है फाइव ज़ीरो थ्री फोर्टी टू और ज़ीरो। अब देखो हर एक आइट्रेशन में, आईथ आइट्रेशन में लास्ट आई एलिमेंट्स अपनी करेक्ट पोजीशन पे होते हैं। ठीक है, तो आई इक्वल टू वन पे हैं अगर हम, तो हम जानते हैं कि आखिरी एक एलिमेंट तो अपनी करेक्ट पोजीशन पे है। ठीक है, तभी तो इस code के अंदर हम जे को ज़ीरो से n minus I minus one तक चलाते थे, राइट। अगेन आई से, अगर आपने बबल sort का लेक्चर नहीं देखा है तो आप पहले वो देख कर आओ, तब आपको एकदम इजीली स्मूथली समझ आ जाएगा क्या हो रहा है। ठीक है, तो यार बेसिकली इस वाली आइट्रेशन को करते वक्त हमें इस ज़ीरो की फिक्र करने की ज़रूरत नहीं है, हमें बेसिकली फोर्थ इंडेक्स की फिक्र करने की ज़रूरत नहीं है। We just have to do our comparisons in this place only. ठीक है, कंपैरिजन स्वैप जो भी हमें करना है सब यहीं करना है। ठीक है, तो जे की वैल्यू ज़ीरो से शुरू करेंगे, जे पर हमें ज़ीरो नहीं दिखा तो हम जे प्लस वन पे चेक भी नहीं करेंगे, हमें जे पर ज़ीरो नहीं दिखा, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है, जे की वैल्यू को आगे बढ़ा दो। अब जे पर ज़ीरो दिख गया और जे प्लस वन पे नॉन ज़ीरो दिख रहा है, this is a non desirable condition, so we will swap and we will increase J's value, right. So J यहाँ आ जाएगा और जे और जे प्लस वन पे फिर हम देखेंगे क्या लिखा हुआ है, zero non zero, again a swap should be there. तो यहाँ पर फोर्टी टू आ जाएगा एंड हियर विल गेट ज़ीरो। ठीक है, इसको और इसको कंपेयर करने की, इनको इसको और इसको एनालाइज करने की, देखने की ज़रूरत नहीं है। क्यों नहीं है? क्योंकि आईथ आइट्रेशन में वी नो कि last I elements already correct place पर है, दैट इज़ वाई जे का loop n minus I minus one तक चलता है। ठीक है, तो हम यहाँ पर five three forty two zero zero, our array looks like this now. अब हम नेक्स्ट आइट्रेशन पे जाएंगे I is equal to two पे, और हमें five three forty two zero zero ये हमारा एरे का करंट कंडीशन है, ठीक है। Now again we will see if the current element is zero. It is not zero, so we will just increment j. A of j is still not zero, we'll again increment j. A of j is still not zero, ठीक है। अब यार आगे की चीज़ें चेक करने की हमें ज़रूरत ही नहीं है, बिकॉज यार पहले दो आइट्रेशंस में लास्ट दो पोजीशंस पे तो ज़ीरो आ ही गए थे, सो वी नो कि यहाँ पर ज़ीरो है, ठीक है। तो अब हम आई की वैल्यू थ्री पे जा सकते हैं, हम पूरा आई का लूप ज़ीरो से एन माइनस वन या एन माइनस टू तक चला सकते हैं, राइट, जैसे हम यहाँ तक इस वाले code में करते थे बबल sort वाले में, but we do not need to do that, we have already moved all our zeros to the end. अब ये बात हमें पता कैसे चलेगी, जैसा कि बबल sort में हमने किया था ना, एक ऑप्टिमाइजेशन किया था हमने बबल sort में, एक फ्लैग नाम का बूलियन वेरिएबल लिया था हमने, राइट, जिसको हमने इनिशियलाइज किया था हर एक आई की वैल्यू के लिए, आई वाले लूप के अंदर हमने उसको फॉल्स इनिशियलाइज किया था। और जे वाले लूप में हम जब भी स्वैप करते थे हम इस फ्लैग को ट्रू करते थे, और आई की अगली आइटरेशन को करने से पहले हम चेक कर लेते थे कि यार फ्लैग ट्रू है या फिर फ्लैग फॉल्स है, ठीक है। अगर फ्लैग फॉल्स ही है तो इसका मतलब ये है कि कोई स्वैप नहीं हुआ है, अगर कोई स्वैप नहीं हुआ है तो हमें आइटरेशन अगली आई की करनी नहीं चाहिए, तो हम यहाँ रुक जाते थे। तो यार सेम ऑप्टिमाइजेशन बबल sort वाली फ्लैग वाली यूज़ करके कि यार स्वैप हुआ या नहीं हुआ, बेसिकली ये पता लगाना है एक आइटरेशन में, वो सेम चीज़ हम यहाँ पे कर सकते हैं to reduce the number of swaps, ठीक है। इन केस पूरे आइटरेशंस एन माइनस टू आइटरेशंस करने से पहले ही हमारा sort हो चुका है, N minus one sorry N minus one iterations करने से पहले ही हम लोग सारे ज़ीरोज़ को एंड में मूव कर चुके हैं, ठीक है। तो उसके बाद हमें अगली आइटरेशन नहीं करनी है, ठीक है। यार इसका इम्प्लीमेंटेशन बिल्कुल सिमिलर होगा बबल sort वाले इम्प्लीमेंटेशन से। ये बबल sort का इम्प्लीमेंटेशन था, सिर्फ ये कंडीशन चेंज होगी, बाकी कुछ भी चेंज नहीं होगा, बिल्कुल सेम code रहेगा, ठीक है। That's why you should watch the bubble sort lecture before this lecture. तो हम एक नई क्लास बना लेते हैं, मूव ज़ीरोज़, ठीक है। इसके अंदर हमारा मेन मेथड है और एक एरे है, ठीक है। वी वांट कि जो सारे ज़ीरोज़ हैं वो एंड में मूव हो जाएं, ठीक है। इंक्रीजिंग या डिक्रीजिंग ऑर्डर में sort नहीं करना है। आप ये कह सकते हैं कि आपको एक sorting की दी हुई है कि सारे ज़ीरोज़ एंड में मूव हो जाएं, ठीक है। ऑर्डर्स जो एलिमेंट्स हैं वो रीअरेंज होने चाहिए, but in such a way that all elements move to the end of the array, ठीक है। तो यार एन इज एरेज लेंथ। अब जैसा यार बिल्कुल बबल sort वाली चीज़ करेंगे, यहाँ पर आई का लूप लगाएंगे ज़ीरो से एन माइनस वन तक, ठीक है, तो यहाँ पर एन माइनस वन आइट्रेशंस हम कर रहे हैं, ठीक, और हर एक आइट्रेशन में हम एडजेसेंट एलिमेंट्स को यार कंपेयर करके देखना चाहते हैं। तो ये लूप हम अंदर वाला n minus i minus one तक लगाएंगे, बिकॉज वी नो कि लास्ट आई एलिमेंट्स तो अपनी सही पोजीशन पे हैं, लास्ट आई पोजीशंस पे ज़ीरो ही होंगे, so we do not need to see कि वहाँ पर क्या पड़ा हुआ है, right, we do not need to do any swaps there. ठीक है, यहाँ पे हमें चेक क्या करना है, क्या एरे ऑफ जे ज़ीरो है एंड एरे ऑफ जे क्या नॉन ज़ीरो है। ठीक है, क्योंकि इस बार नॉन डिज़ायरेबल चीज़ यही है, एक ज़ीरो के बाद कभी भी नॉन ज़ीरो नंबर नहीं आ सकता है। ठीक है, एक ज़ीरो के बाद या तो ज़ीरो आएगा या ज़ीरो के बाद एरे एंड हो जाएगा। ठीक है, ज़ीरो के बाद कभी नॉन ज़ीरो नहीं आएगा। अगर ज़ीरो के बाद आपको नॉन ज़ीरो दिख रहा है तो आप नॉन ज़ीरो को पहले ले आओ और ज़ीरो को बाद में ले जाओ, ये हमें करना है। ठीक है, यहाँ पे हमें स्वैप करना है, स्वैप कर दीजिए एरे ऑफ जे को और array of J plus one को। ठीक है, यहाँ पे मैंने गलत लिख दिया, ये हम जे प्लस वन पे चेक कर रहे हैं, दोनों जे लिख दिए थे। तो एरे ऑफ जे पे ज़ीरो है और array of J plus one पे ज़ीरो नहीं है, ये कंडीशन अगर ट्रू हो जाती है तो we will do a swap. Swap में एरे ऑफ जे को हम टेम्प में स्टोर कराएंगे और एरे ऑफ जे की जगह हम array of J plus one रख देंगे and array of J plus one में हम टेम्प स्टोर करा देंगे। टेम्प में ओरिजिनल वैल्यू पड़ी हुई है एरे ऑफ जे की, राइट। ठीक है, तो ऐसा करने से हम हर एक आइट्रेशन में एक ज़ीरो को जो end part of the array है उसके अंदर पुट कर रहे हैं। ठीक है, so now let's print the array कि यार ये ऑपरेशंस करने के बाद क्या एरे हो गया, ये चीज़ हमें प्रिंट कर लेनी चाहिए and then we will run it. ठीक है, so for each value in the array we are printing all the values. ठीक है, तो यार ये देखो 1 10 5 4 0 0, जो इनपुट था उसके अंदर दो ज़ीरोज़ थे, वो दोनों ही लास्ट में मूव हो गए। अब आप एक और इनपुट पे चला के देख लो कि यार इसके अंदर सिर्फ एक 5 है और बाकी सारे ज़ीरोज़ हैं, तो क्या 5 स्टार्टिंग में और बाकी 5 ज़ीरोज़ एंड में आ रहे हैं या नहीं आ रहे हैं। तो बिल्कुल ऐसा हो रहा है। ठीक है, तो हमारा code बिल्कुल ठीक काम कर रहा है। And with that we have completed the first question. Moving on to the next question. In this question we are given an array of strings. ठीक है, array of fruits, fruit names basically हमें strings में दिए हुए हैं and we have to sort it in lexicographical order using selection sort.
sorting algorithm कौन सी यूज़ करनी है वो ऑलरेडी क्वेश्चन में दिया हुआ है कि सिलेक्शन sort यूज़ करना है, ठीक है। सिलेक्शन sort नहीं आता है तो वीडियो देख लो, पर सिलेक्शन sort में हम फंडामेंटली मिनिमम एलिमेंट को पिक करते हैं और उसकी करेक्ट पोजीशन पे रख देते हैं, ठीक है। और हर बार हर आइट्रेशन में हम ये चीज़ करते हैं and by the end of all the iterations हमारा पूरा एरे हमें सॉर्टेड मिल जाता है, ठीक है। अब यार यहाँ पर बस हमें नया जो सीखना है वो ये लेक्सिकोग्राफिकल ऑर्डर है कि लेक्सिकोग्राफिकल ऑर्डर क्या होता है। या जो डिक्शनरी ऑर्डर होता है ना, उसी को लेक्सिकोग्राफिकल ऑर्डर कहते हैं। फॉर एग्जाम्पल अगर मैं इन एलिमेंट्स को कंपेयर करूँ आपस में, ठीक है, तो एप्पल इनमें सबसे छोटा है, एप्पल के बाद कीवी है, क्योंकि ए सबसे पहले आता है अल्फ़ाबेटिकली, उसके बाद के आता है, then L M P W. तो अल्फ़ाबेटिकली तो इन सब में तो खैर पहले पहले कैरेक्टर्स ही डिफरेंट थे, ठीक है। बट लेट्स से अगर आपके पास तीन ऐसे नाम हैं जिनमें मतलब लेट्स से कि कुछ कुछ सेम हो जाता, ठीक है, तो पहला कैरेक्टर तीनों में सी है, ठीक है। अब कैसे डिसाइड करें कि कौन सा लेक्सिकोग्राफिकल ऑर्डर के अकॉर्डिंग छोटा है and which one is big, ठीक है। तो अगर पहला वाला कैरेक्टर हमें सेम मिल जाता है तो हम दूसरे कैरेक्टर पे जाते हैं, दूसरा भी सेम है, दूसरा सेम मिल जाए तो तीसरे पे जाते हैं। तीसरा देखो एल, इसमें टी और इसमें टी, ठीक है। एल टी से पहले आता है तो कॉलेज जो है वो कॉट से छोटा हो गया, ठीक है, कॉट से भी छोटा हो गया और कॉटेज से भी छोटा हो गया। लेकिन कॉट और कॉटेज में अगर हम कंपेयर करने लग जाएं तो इसमें टी और इसमें टी, ये थर्ड टी और थर्ड टी तो सेम है, थर्ड कैरेक्टर थर्ड कैरेक्टर है ना। उसके बाद लेकिन ये ख़त्म हो गया और इसके अंदर एक और टी है। तो डिक्शनरी के अकॉर्डिंग सी ओ टी आर पहले आता है और ये कॉटेज बाद में आता है। तीनों का रिलेटिव ऑर्डर हमें क्या मिला लेक्सिकोग्राफिकली कि college is less than cot and cot is less than cottage, तो सबसे बड़ा इसमें कॉटेज हो गया, ठीक है। अब यार नंबर्स में भी ये चीज़ हो सकती है, इस क्वेश्चन में तो हमें स्ट्रिंग्स ही दी हुई हैं, बट कई बार आपको बोला जाएगा कि नंबर्स को लेक्सिकोग्राफिकली sort कर दो, ठीक है। नंबर्स अगर आपको लेट्स से ऐसे दे दिए जाएँ वन टेन हंड्रेड टू ट्वेंटी, तो पता है यहाँ पे क्या ऑर्डर है, ये लेक्सिकोग्राफिकल ऑर्डर में ही लिखे हैं मैंने। न्यूमेरिकल ऑर्डर में अगर हम लिखते तो ऑर्डर होता वन टू टेन ट्वेंटी हंड्रेड, है ना, ये ऑर्डर होता। लेकिन लेक्सिकोग्राफिकल ऑर्डर में ऑर्डर वन टेन हंड्रेड ट्वेंटी टू ट्वेंटी है, ठीक है, क्योंकि पहले तो सारे वो आएंगे यार जो वन से शुरू होते हैं, जो टू से शुरू हो रहा है वो बड़ा ही है, कोई भी नंबर जो वन से शुरू हो रहा है वो टू से छोटा ही होगा, इसलिए ये तीनों पहले आए, ठीक है। इन दोनों में वन के बाद तो कुछ नहीं है, वन के बाद कुछ नहीं है, इसके बाद ज़ीरो है, तो वन छोटा है टेन से। टेन और हंड्रेड को कंपेयर करो तो सेकंड कैरेक्टर दोनों में सेम है, उसके बाद इसमें कुछ नहीं है, यहाँ पर इसमें ज़ीरो है, तो टेन हंड्रेड से छोटा है, या ये कह लो कि हंड्रेड टेन से बड़ा है। हंड्रेड और टू में टू बड़ा है और टू और ट्वेंटी में ट्वेंटी बड़ा है, ठीक है। तो यार ये होता है लेक्सिकोग्राफिकल ऑर्डर, ठीक है।
अब हमें सिलेक्शन sort यूज़ करना है और हमें लेक्सिकोग्राफिकल ऑर्डर में sort करना है। अगर आपको सिलेक्शन sort याद नहीं है तो आई रिकमेंड कि एक तो बार आप पहले देख लो, ठीक है। बाकी code मैं आपको दोबारा से दिखा देती हूँ सिलेक्शन sort का, ठीक है। सिलेक्शन sort में हम एक आउटर लूप लगाते थे जिसमें आई करंट इंडेक्स को रिप्रेजेंट कर रहा होता था कि हम करंटली कौन से इंडेक्स पे सही एलिमेंट ला के रखने वाले हैं, ठीक है। फिर हम unsorted part of the array में से मिनिमम एलिमेंट निकालते थे, मिनिमम इंडेक्स रख लिया आई और मिनिमम इंडेक्स को अपडेट करते गए जब भी हमें कोई element a of minimum index से छोटा दिखा, ठीक है। जे को शुरू किया आई प्लस वन से एन तक, क्योंकि पहले आई एलिमेंट्स पे तो हमने करेक्ट एलिमेंट्स रख दिए हैं पहले आई इंडेक्सेस पे, ठीक है। और मिनिमम एलिमेंट जब हमने निकाल लिया तो एंड में आके करंट एलिमेंट के साथ उसको स्वैप कर देते थे। ये हम सिलेक्शन sort में करते थे। अभी हमें लेक्सिकोग्राफिकली sort करना है तो ये वाला स्टेप हमारा बदल जाएगा। हम स्ट्रिंग्स को ना ऐसे कंपेयर नहीं कर सकते। यहाँ एक और नई चीज़ आप सीख रहे हैं कि स्ट्रिंग्स को कैसे कंपेयर किया जाए। आप डायरेक्टली ये नहीं लिख सकते कि यार अगर एस वन कॉलेज है और एस टू कॉट है, ठीक है, तो आप S one less than S two लिखकर नहीं पता लगा सकते कि S one less than S two है या नहीं है, ठीक है। स्ट्रिंग्स में ये वाला ऑपरेटर काम नहीं करता। स्ट्रिंग्स के लिए हमारे पास एक और ऑपरेटर होता है जिसको कहते हैं हम कंपेयर टू, ठीक है। तो S one dot compare to ऐसे हम इसको लिखते हैं, ठीक है। अगर S one less than S two होता है, अगर S one less than S two है, so if S one is less than S two then this method will return a negative number, ठीक है। तो इसको ऐसे लिख लेते हैं हम लोग कि अगर S one less than S two है तो ये एक नेगेटिव नंबर रिटर्न करेगा, ठीक है। और अगर S one greater than S two है तो ये एक पॉजिटिव नंबर रिटर्न करेगा, ठीक है, पॉजिटिव नंबर। और अगर एस वन इक्वल है एस टू के तो ये ज़ीरो रिटर्न करता है, ठीक है। तो हम इस मेथड का यूज़ करके ये पता लगाएंगे कि एस वन बड़ा है या एस टू बड़ा है लेक्सिकोग्राफिकली, ठीक है। तो सिलेक्शन sort वाला सेम code हमें लिखना है, कंपैरिजन की सिर्फ कंडीशन बदलेगी, कंडीशन में भी कंपेयर करने का तरीका बदलेगा क्योंकि इस बार हम इंटीजर्स को नहीं स्ट्रिंग्स को कंपेयर कर रहे हैं, that too lexicographically. Okay, so let's make a new class. In fact main class को मेन, मेन नाम की java फाइल जो है इसी को यूज़ कर लेते हैं। इसमें हमारे पास मेन मेथड बना हुआ है। स्ट्रिंग का एरे हमें sort करना है इस बार, राइट। हमें फ्रूट्स दिए हुए हैं, ठीक है। ये हम यूज़र से भी इनपुट ले सकते हैं अगेन, या आप खुद से भी डायरेक्टली ऐसे लिख सकते हो, ठीक है।
हमें सिलेक्शन sort ही इम्प्लीमेंट करना है। sort फ्रूट्स नाम का एक मेथड लिखेंगे, ठीक है, जो कि सिलेक्शन sort यूज़ करेगा और इसको ये फ्रूट्स पास कर देंगे। और वी आर एक्सपेक्टिंग कि sort होने के बाद जब हम प्रिंट करेंगे तो हमें लेक्सिकोग्राफिकली सॉर्टेड मिलेंगे ये फ्रूट्स, ठीक है। तो अब इनको प्रिंट कर लेते हैं। And now we just have to implement this sort fruits method. यार वीडियो पॉज करो और खुद से इम्प्लीमेंट करो, सिलेक्शन sort का रिवीजन हो जाएगा अपने आप, राइट। आपको सिर्फ कंपेयर टू वाली चीज़ देखनी है, वो आपको आती है। तो static void sort fruits, fruits n हो गई यार इसमें फ्रूट्स की लेंथ, ठीक है। एक आउटर लूप चाहिए हमें, ठीक है, जो कि ज़ीरो से एन माइनस वन तक चलेगा। मिनिमम इंडेक्स जैसे सिलेक्शन sort में लेते थे कि यार मिनिमम पूरे के जो बचा हुआ अनसॉर्टेड पार्ट है उसके अंदर मिनिमम कौन से इंडेक्स पे है वो ढूंढ के लाओ, ठीक है। तो बचा हुआ पार्ट कहाँ से शुरू होगा, आई प्लस वन। आई को अभी हम मान के चल रहे हैं कि आईथ पे मिनिमम, मिनिमम हमारा जो स्ट्रिंग पड़ा हुआ है, मिनिमम फ्रूट नेम पड़ा हुआ है, वो आईथ पे पड़ा हुआ है। उसको आई प्लस वन से लेके एन तक हमें कंपेयर करना होगा सारे एलिमेंट से ढूँढने के लिए कि एक्चुअल में मिनिमम कौन सा है, ठीक है। तो इसलिए जे को शुरू कर रहे हैं आई प्लस वन से और लेके जा रहे हैं लेस देन एन तक। अब हम फ्रूट्स ऑफ जे को कंपेयर करेंगे फ्रूट्स ऑफ मिनिमम इंडेक्स से, और अगर हमें फ्रूट्स ऑफ जे छोटा मिला, लेस देन ज़ीरो चेक करेंगे ना, अगर S one less than S two होता है तो compare to less than zero return करता है, तो अगर fruits of J less than fruits of minimum index हुआ तो यहाँ पर हमें एक less than zero value return कर रहा होगा ये मेथड। तो हम यहाँ पर चेक कर रहे हैं कि क्या वो वैल्यू लेस देन ज़ीरो है जो कंपेयर टू ने रिटर्न करी, ठीक है। अगर ऐसा है तो फ्रूट्स ऑफ जे लेक्सिकोग्राफिकली छोटा होगा फ्रूट्स ऑफ मिन इंडेक्स से, ठीक है। अगर ऐसा है तो हमें मिन इंडेक्स को अपडेट कर देना चाहिए जे पर ले जाके कि यार मिन इंडेक्स जे होना चाहिए, अब जो भी था उसको चेंज करके जे कर दो। और ये सब करने के बाद, ये जब हमारा जे का लूप पूरा हो जाए उसके बाद हमें स्वैप करना है fruits of min index और करंट फ्रूट को। करंट फ्रूट कौन सा है? फ्रूट्स ऑफ आई, ठीक है। तो आईथ इंडेक्स पे सही वाला एलिमेंट आ जाएगा, ठीक है। String, string temp is equal to fruits of I, और फ्रूट्स ऑफ आई की जगह रख दो फ्रूट्स ऑफ मिन इंडेक्स, ठीक है। और finally fruits of min index में रख दो टेम्प, ठीक है। So that should be it, ठीक है। इसको रन करते हैं and let's see the output. So apple, kiwi, mango, papaya, this is the correct lexicographical order, ठीक है। यार कोड्स आपको गिटहब रिपॉजिटरी में मिल जाएंगे, गिटहब रिपॉजिटरी का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है, तो आप code रेफर कर सकते हो। बट आई थिंक जो कोड्स हमने आज लिखे हैं they are selection sort and bubble sort only, थोड़ी थोड़ी चीज़ें बदली हैं, तो आई होप कि आप इसको खुद इंप्लीमेंट कर पाओगे, ठीक है। सो यार with that we have come to the end of this lecture. दो क्वेश्चंस किए, दोनों में लॉजिक लगा, सिलेक्शन sort का और बबल sort का। पहले वाले क्वेश्चन में जिसमें जीरोज एंड में मूव किए, वो तो देखो अच्छा क्वेश्चन था कि यार कौन से sorting algorithm में ऐसे बबल आउट हो रहा है, इस तरह से हमें सोचना पड़ा। सेकेंड क्वेश्चन में स्ट्रेट फॉरवर्ड था कि सिलेक्शन sort से लेक्सिकोग्राफिकली sort करना है, पर उससे हमने दो नई चीज़ें सीखी। एक तो लेक्सिकोग्राफिकल ऑर्डर क्या होता है, और दूसरा हम दो स्ट्रिंग्स को कैसे कंपेयर कर सकते हैं लेक्सिकोग्राफिकली, ठीक है, कंपेयर टू मेथड यूज़ करके, ठीक है। या नेक्स्ट लेक्चर में हम मर्ज sort पढ़ने वाले हैं, जो एक्चुअली पहली बहुत बढ़िया और ऑप्टिमाइज्ड algorithm होगी sorting की। यहाँ से आप ऐसा समझिए कि एक बहुत ही अमेजिंग algorithm पढ़ने वाले हैं, जो आप अभी तक एन स्क्वायर में पढ़ते आए हैं ना, हर किसी का वर्स्ट केस एन स्क्वायर था, सिलेक्शन sort का, insertion का, बबल का, सबका वर्स्ट केस एन स्क्वायर था। मर्ज sort का worst case n log n होगा, ठीक है। तो बहुत अच्छी algorithm है, बहुत इंपॉर्टेंट algorithm है। So I will see you in the next lecture and thank you for watching this lecture.